नमस्ते छात्रों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का YouTube channel IndiaOldDays में। आज हम इस वीडियो में गौड़ नरेश शशांक के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है। और यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और YouTube channel IndiaOldDays को लाइक और शेयर करें तथा बेल आइकन दबाएँ ताकि नए नोटिफिकेशन आपको मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं गौड़ नरेश शशांक कौन था। हर्ष का समकालीन गौड़ नरेश शशांक हमारे सामने एक उल्का की भांति चमककर तिरोहित हो जाता है। उसके वंश या परिवार के विषय में हमें निश्चित रूप से पता नहीं है। इतना स्पष्ट है कि वह गौड़ अर्थात बंगाल का राजा था। बाण तथा ह्वेनसांग दोनों ने उसका उल्लेख किया है। तो बाण भट्ट के बारे में, ह्वेनसांग के बारे में, हर्षवर्धन के बारे में हम पहले वाले वीडियोज में देख देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं इनको। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और इन सब वीडियोस को देख सकते हैं। ओके, हर्षचरित की एक पाण्डुलिपि में शशांक का नाम नरेंद्र गुप्त मिलता है। इसे खोज निकालने का श्रेय इतिहासकार बुलर को है। इस नाम के आधार पर आर.डी.बनर्जी जैसे कुछ विद्वानों ने यह निष्कर्ष निकाला है कि संभवतः शशांक चक्रवर्ती गुप्तवंश अथवा परवर्ती गुप्तवंश से संबंधित था, किंतु इस संबंध में हम निश्चित कुछ रूप से कुछ भी नहीं कह सकते। एक क्रूर हत्यारा। सर्वप्रथम शशांक इतिहास में एक क्रूर हत्यारे के रूप में उपस्थित होता है। हर्षचरित से पता चलता है कि उसने राज्यवर्धन को अपने झूठे शिष्टाचारों में फंसाकर मार डाला। इस कायरतापूर्ण कृत्य ने उसके राजनैतिक जीवन का लगभग अंत कर दिया। रोहतासगढ़ से प्राप्त मुहर पर उत्कीर्ण लेख से शशांक के प्रारंभिक जीवन के विषय में कुछ सूचनाएँ मिल जाती हैं। ऐसा पता चलता है कि पहले वह महासामंत था। श्री महासामंत शशांकदेवस्य। ऐसा प्रतीत होता है कि वह मौखरि नरेश अवंती वर्मन का महासामंत रहा होगा, जो उसका समकालीन था। अवंती वर्मन का मगध के बड़े भाग पर अधिकार था, जैसा कि देवबर्नाक शाहबाद जिला बिहार में स्थित है के लेख से स्पष्ट होता है। ग्रहवर्मा की मृत्यु तथा कन्नौज पर देवगुप्त का अधिकार हो जाने के फलस्वरूप मौखरी राज्य में जो अव्यवस्था फैली, उसने शशांक को उसकी राजनैतिक महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति हेतु सुनहरा अवसर प्रदान कर दिया। संभवतः वह कन्नौज को देवगुप्त से छीन उस पर अपना आधिपत्य जमाने के उद्देश्य से वहां आया था, परंतु राज्यवर्धन द्वारा देवगुप्त के वध से उसकी आशाओं पर पानी फिर गया। राज्यवर्धन की सफलता शशांक के लिए एक खुली चेतावनी थी, अतः उसने किसी ने किसी प्रकार से वर्धन राजा को समाप्त करना उचित समझा। इसी उद्देश्य से शशांक ने राज्यवर्धन को अपने शिविर में आमंत्रित किया तथा धोखे से उसकी हत्या कर डाली, परंतु इस अपकृत्य से उसकी परेशानी और बढ़ गई। जब हर्ष ने अपनी विशाल सेना के साथ उसके विरुद्ध प्रस्थान किया, तब वह भयभीत हुआ तथा भाग खड़ा हुआ। ऐसा प्रतीत होता है कि अपने जीवन के अंत में वह सामंत स्थिति से सम्राट स्थिति पर पहुँच गया था। संभव है अवंती वर्मन की मृत्यु के बाद 622 ईस्वी के बाद उसने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। उसने बंगाल तथा उड़ीसा पर अपना अधिकार कर लिया तथा दक्षिण में गोदावरी नदी तक उसका राज्य विस्तृत हो गया था। मगध पर उसका सामंत काल से ही शासन था। उड़ीसा के गंजाम से 619 ईस्वी का उसके सामंत माधवराज द्वितीय का ताम्रलेख मिलता है, जिससे ज्ञात होता है कि इस समय तक वह एक सार्वभौम शासक था तथा उसकी उपाधि महाराजा धीराज की थी। उसकी स्वर्ण मुद्राएँ भी उसके स्वतंत्र अस्तित्व को प्रमाणित करती हैं, जो अधिकतर बंगाल से मिली हैं। मिदनापुर अर्थात बंगाल से प्राप्त दो ताम्रपत्र भी बंगाल के ऊपर उसके आधिपत्य की सूचना देते हैं। इस प्रकार यह स्पष्ट हो जाता है कि शशांक पूर्वी भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा बन बैठा था। आर्यमंजूश्री मूलकल्प के एक श्लोक से पता चलता है कि हर्ष ने सोम अर्थात शशांक की राजधानी पुण्ड्र पर आक्रमण कर उसे परास्त किया तथा उसे उसके राज्य में ही रहने के लिए बाध्य किया, परंतु इस मध्यकालीन बौद्ध ग्रंथ के विवरण की ऐतिहासिकता भी संदिग्ध है। ह्वेनसांग के विवरण से पता चलता है कि शशांक की मृत्यु छह सौ सैंतीस ईस्वी के कुछ वर्ष पूर्व ही हुई थी। उसका अंत किन परिस्थितियों में हुआ ये पता नहीं लग पाया है, परंतु इतना तो स्पष्ट है कि उसके जीवन काल में हर्ष उसके राज्य को जीत नहीं पाया था। अब देखिएगा शशांक का धर्म। शशांक एक कट्टर शैव था। उसके सिक्कों के ऊपर शिव तथा नंदी की आकृतियां मिलती हैं। ह्वेनसांग हमें बताता है कि उसने बोध गया के बोधि वृक्ष को कटवाकर गंगा में फिंकवा दिया तथा समीप के एक मंदिर से बुद्ध की मूर्ति को हटवाकर उसके स्थान पर शिव की प्रतिमा प्रतिष्ठित करवाई। इसी प्रकार पाटलिपुत्र के मंदिर में रखे हुए एक पाषाण स्तंभ जिस पर बुद्ध के चरण चिन्ह उत्कीर्ण थे को भी उसने गंगा नदी में फिंकवा दिया। कुशीनारा के एक विहार के बौद्धों को भी उसने वहां से निष्कासित करवा दिया। आर्यमंजूश्री मूलकल्प में भी उसका चित्रण बौद्धद्रोही के रूप में किया गया है, जिसने पवित्र बौद्ध अवशेषों को जल, जलाया तथा विहारों तथा समाधियों को नष्ट भ्रष्ट कर दिया। आर.डी.बनर्जी तथा आर.पी.चंदा जैसे कुछ विद्वान इस मत के हैं कि शशांक वस्तुतः राजनीतिक कारणों से बौद्ध द्रोही हुआ तथा अन्यथा उसमें धर्मांधता नहीं थी। ठीक है, शशांक को बौद्ध द्रोही सिद्ध करने वाले सभी साक्ष्य इसी धर्म से संबंधित है, अतः इनका विवरण निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता।
निष्कर्ष देखिएगा, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि शशांक पूर्णतः असंबद्ध एवं उपेक्षित शासक रहा है, जिसके विषय में हमारी जानकारी अति अल्प है। उसके साथ ही उसका वंश तथा राज्य दोनों ही जाते रहे और उसके राज्य को हर्ष ने अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया। निश्चय ही वह एक महान कूटनीतिज्ञ तथा साहसी योद्धा था। तो देखिए, इस वीडियो में हमने शशांक के बारे में जानकारी प्राप्त की। कई बार इसमें से भी एक आधा क्वेश्चन आ जाता है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।